नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको Credit Cards के बारे में बताऊंगा। यानी कि आज मैं लगभग सारी चीज़ें कवर करूंगा। billing cycle, आपको क्या-क्या प्रिकॉशन रखने चाहिए, Credit Card कितने टाइप के होते हैं और मेजर मिस्टेक्स जो कस्टमर करते हैं, हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Credit Card इस्तेमाल करने के क्या-क्या एडवांटेज हैं। देखिए, आज की डेट में जो सबसे पहला एडवांटेज है वो है कैशबैक का। अगर आप Credit Card यूज़ करते हैं, क्योंकि आज की डेट में इंडिया में ऑनलाइन शॉपिंग बहुत ज़्यादा चलती है, अभी फेस्टिवल सीजन शुरू हो रहा है, आप देख सकते हैं कि फ़्लिपकार्ट, अमेज़ॉन पे लगभग हर महीने चार पांच सेलें चलती हैं जहां पर आपको 10% ऑफ मिलता है Credit Card पर अलग-अलग कंपनियों के। तो इसलिए क्या है कि मेजर जो यूज़ हो रहा है आज की डेट में इंडिया में Credit Card, वो ऑनलाइन शॉपिंग के लिए हो रहा है। जैसे ग्रेट इंडिया फे-, फेस्टिवल जो अमेज़ॉन की सेल है उसमें एच डी एफ सी में 10% का डिस्काउंट है। इस तरीके से सेल हर महीने दो महीने में बदलती रहती है। दूसरा रिवार्ड्स पॉइंट, मतलब आप जब जब Credit Card को यूज़ करते हैं, Credit Card कंपनीज आपको कुछ रिवार्ड्स पॉइंट देती है जो कि आप कभी भी रिडीम करा सकते हैं। रिवार्ड्स पॉइंट एक तरीके का कैशबैक हो गया, लेकिन उसके अंदर आप सिर्फ वही खरीद पाएंगे जो कंपनी आपको देगी। आपको इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड मिल जाता है 50 से 55 दिन तक का, मतलब आपको 50 से 55 दिन तक का पैसा मिल जाता है जिस पर आपको कोई भी ब्याज नहीं देना। यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस, Credit Card से आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। कई डेबिट कार्ड्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ डोमेस्टिक यूज़ के लिए होते हैं। अगर आपको कोई भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करना है, कॉलेज की फ़ीस भरनी है या किसी तरह का एग्ज़ाम है जो विदेश में होता है उसके लिए फ़ीस भरनी है, तो आप Credit Card का इस्तेमाल करके उसका पेमेंट कर सकते हैं। अब बात आती है types of credit card की। Credit Cards कितने टाइप के होते हैं? देखिए, Credit Card डिपेंड करता है आपकी जैसी रिक्वायरमेंट है आप वैसा Credit Card ले सकते हैं। यानी कि बहुत ज़्यादा अलग-अलग तरह के Credit Cards होते हैं। अब मैं आपको बताऊं, जैसे कई लोगों का कि ट्रैवलिंग ज़्यादा होती है जो कि मार्केटिंग के बिजनेस में, तो वो जो Credit Card ले वो ट्रैवलिंग्स में जिसमें ज़्यादा रिवॉर्ड्स पॉइंट मिले वो मिले। शॉपिंग, कई लोग जो शॉपिंग ज़्यादा करते हैं उनके लिए अलग से Credit Cards होते हैं जो कि शॉपिंग पे अच्छा खासा कैशबैक देते हैं। कई बार फ्यूल सरचार्ज मिलता है कई लोगों को 2% कैशबैक, आपने देखा होगा इंडियन ऑयल, एचपी, इनके अलग-अलग Credit Cards होते हैं जिनका लोगो लगा रहता है। और आजकल एक बहुत बड़ा ट्रेंड चला है कंपनी स्पेसिफिक, मतलब दो कंपनी आपस में टाई अप कर लेती है। जैसे ओला एसबीआई Credit Card ने टाई अप किया, वैसे आईआरसीटीसी एसबीआई ने टाई अप किया, अमेज़ॉन ने एक्सिस बैंक के साथ टाई अप किया। तो मतलब यह है कि एक्सिस बैंक का Credit Card, उस पर अमेज़ॉन का लोगो है और आप अमेज़ॉन से जब भी शॉपिंग करेंगे तो आपको अच्छा खासा कैशबैक मिल जाएगा जो कि अच्छा होगा बजाय दूसरे जो Credit Card अगर आप यूज़ करते तो।
अब बात आती है कि Credit Card क्यों, किसको मिलेगा और कैसे मिलेगा। देखिए, Credit Card एक तरीके का लोन हो गया आपको, इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड हो गया, तो इसके लिए कंपनियां कुछ मिनिमम नॉर्म्स तैयार रखती हैं। जनरली आपको दो नॉर्म्स दिखेंगे कि जिनकी सैलरी तीस हज़ार से ऊपर हो उनको Credit Card मिलेगा, और अगर आप बिजनेस करते हैं और बिजनेसमैन हैं और अगर आपका आईटीआर आप चार लाख से ऊपर भरते हैं तो आपको Credit Card मिलेगा। अगर आपकी सैलरी तीस हज़ार से कम है तो आप Credit Card के लिए apply ना करें, क्योंकि अननेसरी आपका ही टाइम बर्बाद होगा, क्योंकि आजकल बड़े स्ट्रिक्ट है नॉर्म्स जिनको Credit Card मिलेगा। अब बात आती है कि सिविल स्कोर, सिविल स्कोर आपका अच्छा होना चाहिए Credit Card लेने के लिए। अगर उसके अंदर किसी तरह का डिफ़ॉल्ट है या आपने पास्ट में किसी तरह का रिटर्न ऑफ या सेटलमेंट किया हुआ है तो Credit Card शायद आपको नहीं मिल पाएगा। अब Credit Card के मैं मेन फीचर्स बताता हूँ। Credit card डेबिट कार्ड की तरह होता है। अगर आप देखेंगे तो उस पर कुछ इन्फॉर्मेशन होती है। एक तो देखिए सोलह डिजिट का आपका Credit Card नंबर होता है, उस पर एक्सपायरी डेट होती है, उस पर आपका नाम होता है और एक मैग्नेटिक स्ट्रिप होती है फ्रंट साइड में। अब बैक साइड में देखें तो एक मैग्नेटिक स्ट्रिप आपको दिखेगी, आपका सिग्नेचर वहाँ पर सिग्नेचर करने की स्पेस आपको दिखेगी, एक आपको दिखेगा सीवीसी नंबर, ये एक सिक्योरिटी कोड होता है, एक होलोग्राम दिखेगा। अब जब भी आप Credit Card यूज़ करें, मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा कि जो सीवीवी नंबर, जो तीन डिजिट का नंबर है, उसको आप किसी से स्क्रैच कर दें, ताकि अगर आपका Credit Card कभी गुम जाए तो उसको सीवीवी नंबर ना पता चले। कि सीवीवी नंबर आप अपने पास कहीं सुरक्षित रख लें, क्योंकि होता क्या है कि Credit Card में ओटीपी नहीं आता, तो आप अपने आप को थोड़ा बहुत सेव कर पाएंगे। सीवीवी को स्क्रैच कर दें और उसको रिमेंबर करके रखें, क्योंकि वो तीन डिजिट का ही नंबर होता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात, जहाँ सबसे ज़्यादा लोग मिस्टेक करते हैं, वो है Credit card billing cycle. अब मैं इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊं। देखिए होता क्या है, Credit Card कंपनियां हर महीने अपना एक बिल जनरेट कर देती है एक स्पेसिफिक डेट को। मैं एक एग्जांपल लेके चलता हूं कि मान के चलिए मेरा Credit Card का बिल तीन तारीख को जनरेट होता है, तो मुझे पचास दिन का क्रेडिट पीरियड कैसे मिलेगा, अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए होता क्या है, जब बिल जनरेट होता है जिस दिन, Credit Card कंपनी आपको पंद्रह से बीस दिन का टाइम देती है पेमेंट के लिए। मैं मेरे केस में मान के चल रहा हूँ कि कंपनी मुझे बीस दिन का टाइम दे रही है बिल जनरेट होने के बाद पेमेंट करने के लिए। अब मैंने यहाँ चार सिनेरियो बताए हैं। सबसे पहला सिनेरियो देख लेते हैं कि अगर मैंने एक तारीख को कोई शॉपिंग करी है तो मुझे कितना पीरियड मिलेगा। जब मैंने एक तारीख को करी, तीन तारीख को मेरा बिल जनरेट हो गया, तीन तारीख के बाद कंपनी ने मुझे बीस दिन दिए, तो मेरे पास टोटल बाईस दिन का क्रेडिट पीरियड मिल, मुझे मिला, फ्री क्रेडिट पीरियड।
अब यही चीज़ मैं मान के चलूँ, मैंने चार तारीख को शॉपिंग करी होती, चूँकि मेरा बिल हो गया तीन तारीख को ही जनरेट, तो तीन तारीख को जो बिल जनरेट हुआ है मुझे बीस, अगले बीस दिन में उसको ही पे करना है। जो चार तारीख को जो मैंने शॉपिंग करी उसका बिल जनरेट होगा अगले महीने की तीन तारीख को। तो मेरे पास कितना टाइम हो गया, फोर्टी नाइन डेज़, क्योंकि तीन तारीख के बाद बीस दिन वो और ट्वेंटी नाइन डेज़ ये, तो मेरे पास टोटल फोर्टी नाइन डेज़ का पीरियड हो गया। अब मान के चलिए मैंने दस तारीख को शॉपिंग करी होती, दस तारीख को भी शॉपिंग करी होती तो मेरा बिल जनरेट होगा अगली तीन तारीख को, तो मेरे पास टोटल फोर्टी थ्री डेज़ होते हैं। फोर्टी थ्री डेज़ ऐसे होते हैं, दस से तीन तारीख का पीरियड ट्वेंटी थ्री डेज़, फिर तीन तारीख को बिल जनरेट हुआ तब मुझे बीस दिन मिले, तो बीस plus twenty three is equal to forty three. अब मैंने अगर बीस तारीख को शॉपिंग करी होती तो मुझे थर्टी थ्री डेज़ मिलते हैं, क्योंकि बीस से तीन, तीन तारीख का तीन दिन, तीन से जो पीरियड मिला बीस दिन का वो बीस दिन, तो टोटल बीस प्लस तेरह थर्टी थ्री डेज़ मुझे मिलेगा। अब एक चीज़ का आप ध्यान रखना, एस जब भी आपका Credit Card का बिल जनरेट होता है तो उसमें एक ट्रैप होता है, होता है मिनिमम पेमेंट आप दे दो, मिनिमम पेमेंट ड्यू, आप हमेशा पूरा पेमेंट करें। होता है क्या है, जब आप मिनिमम पेमेंट ड्यू करते हैं तो जो जो अमाउंट होता है उस पर Credit Card कंपनियां बहुत हैवी इंटरेस्ट लेती है। आप यकीन ना मानेंगे कि लगभग 30 से 35 परसेंट तक सालाना का ब्याज वसूला जाता है आपसे। तो आप किसी चक्कर में ना पड़े, आप टोटल पेमेंट करें, क्योंकि जो मिनिमम पेमेंट ड्यू है वो एक तरीके का ट्रैप है कंपनियों का। Credit Card की एनुअल फीस होती है, जनरली हर Credit Card की होती है, कई बार कंपनियां छूट भी दे देती है। तो कई बार आपको ये लगे कि मेरा, मैंने इस महीने कुछ नहीं ख़रीदा तो मेरा बिल जीरो आएगा, फिर भी आप एक बार उस बिल को देख लें। कई बार क्या होता है कि एनुअल फीस तब इम्पोज कर दी जाती है और वो पता नहीं होता, और एक पीरियड साइकिल आपकी निकल जाती है तो बड़ी हैवी पेनल्टी लगती है। तो इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखें कि आपका कब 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 आपकी एनुअल फीस लगनी है। अब जो मेजर गलतियां कस्टमर करते हैं, तीन मेजर गलतियां कस्टमर करते हैं। बिल पेमेंट डिले, जो Credit Card का आपका बिल आया है उसको डिले कर देते हैं लोग, बिल्कुल टाइमली पे कर दें उसको, लास्ट दिन का इंतजार ना करें, दो तीन दिन पहले ही पेमेंट कर दें आप। कैश विड्रॉल कर लेते हैं क्रेडिट, Credit Card से। Credit Card कंपनियां इसको ऐसे पेनल्टी मानती है अगर यदि आपने कैश विड्रॉ किया तो। कैश विड्रॉ Credit Card से हमेशा अवॉइड करें, क्योंकि जैसे ही आप कैश विड्रॉ करते हैं कंपनियां आपको इंटरेस्ट चार्ज करना शुरू कर देती हैं। और हाँ, कई लोगों को ये लगता है कि हमारे पास Credit Card है, हम कुछ भी खरीद लें, कुछ भी खरीद सकते हैं मार्केट से। बिल्कुल नहीं है, ये एक भ्रम है। पैसा आपको देना है तो अननेसेसरी खरीदारी ना करें, जो ज़रूरी आवश्यक चीज़ें हैं आपके घर की वही खरीदें।
अगर आपको Credit Card का मैक्सिमम बेनिफिट चाहिए तो इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरह यूज़ करें। पहले समझें Credit Card क्या है, साइकिल क्या है, मुझे कब पेमेंट करना है, काम कैसे करता है। उसके बाद आप उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी यूज़ करें तो आप पाएंगे Credit Card के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। लेकिन आपको उसको जिम्मेदारी और थोड़ा सूझबूझ के साथ और जानकारी के साथ इस्तेमाल करना होगा। अब Credit Card इस्तेमाल करने के कुछ नुकसान भी हैं। सबसे पहली बात कि हैवी पेनल्टीज़ लगती है Credit Card में अगर आपने एक भी बिल साइकिल मिस कर दी। आपको बिल्कुल डिसिप्लिन में रखना होगा अपने आप को Credit Card का बिल पेमेंट में और उसके इस्तेमाल में। Credit Card में इंटरनेशनल फ्रॉड हो जाते हैं क्योंकि इंटरनेशनल कोई भी ट्रांजैक्शन होता है तो उसमें ओटीपी नहीं आता, और अगर ओटीपी नहीं आता तो आपको जानकारी भी नहीं होगी। अगर Credit Card की details किसी के पास हैं तो वो अपना पेमेंट आपका Credit Card से हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। अब बात आती है कि कंपनी मुझे Credit Card नहीं दे रही, मेरा सिविल स्कोर ख़राब है, मेरी सैलरी कम है, तो इसका क्या सॉल्यूशन है? कई लोगों का सिविल स्कोर ख़राब हो जाता है किसी वजह से। अब सिविल स्कोर ख़राब है तो ख़राब है, अब सही कैसे होगा? तो इसका एक छोटा सा सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। अगर आपकी इनकम कम है और सिविल स्कोर ख़राब है तो Credit Card आपको कैसे मिलेगा? आपको Credit Card मिलेगा Fixed Deposit पे। जब भी आप बैंक से Fixed Deposit के अगेंस्ट Credit Card लेते हैं तो आपका सिविल स्कोर नहीं चेक किया जाता, आपकी इनकम नहीं देखी जाती। अगर आप पचास हज़ार की एफडी पर Fixed Deposit लेंगे तो आपको चालीस या पैंतालीस हज़ार का Fixed Deposit मिल जाएगा ईजीली। तो आप इजीली एक Credit Card यूज़ कर सकते हैं। अब उससे होगा क्या कि आपका सिविल स्कोर इम्प्रूव होने लगेगा हर महीने। जब आप उस Credit Card को यूज़ करेंगे, उसका नियमित रूप से पे आउट करेंगे, Credit Card का बिल का अच्छे ढंग से पेमेंट करेंगे, आपका सिविल स्कोर धीरे धीरे इम्प्रूव होता रहेगा। तो ये एक सिविल स्कोर इम्प्रूव करने का भी जरिया हो सकता है। अब आप कहेंगे कि मुझे Credit Card apply करना है, मैं कैसे करूं? आप मेरे मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में देख देख सकते हैं। आप H D F C, I C I C I, S B I, Citi Bank, सारों का मैंने लिंक दिया हुआ है कि आप apply कर सकते हैं। आपको सिर्फ उस लिंक पर क्लिक करना है और अपने और apply कर देना है। पाँच मिनट से ज़्यादा आपको नहीं लगेंगे, क्योंकि मैंने जो नीचे लगभग सभी बैंकों को कवर करने की कोशिश करी है जो मेजर मेजर Credit Card है। आप सिर्फ लिंक, लिंक पर क्लिक करें और अपना Credit Card का प्रोसेस शुरू करते हैं।
अगर मान के चलिए आप Credit Card यूज़ करते हैं या फिर अभी आपने apply किया है और यूज़ करना चाहते हैं, तो एक ऐप है क्रेडिट, जो कि बहुत अच्छी ऐप है। इससे क्या होगा कि आप इस ऐप में अपने Credit Card को रजिस्टर रजिस्टर कर लें और इसी के माध्यम से पेमेंट करें तो आपको दो से पाँच परसेंट तक का कैशबैक हमेशा मिलेगा। मतलब आपकी एक एक्स्ट्रा कमाई शुरू हो जाएगी। जो कैशबैक आपको Credit Card दे रहा है वो तो दे ही रहा है, लेकिन अगर आप बिल पे उस Credit Card के बिल का पेमेंट Cred App के द्वारा करेंगे, इसको इसको यूज़ करेंगे तो आपको और बेनिफिट मिलेगा। ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन इतना बेनिफिट मिलेगा कि आप कहेंगे हाँ ठीक है, मेरे लिए अच्छा है, क्योंकि Credit Card management करने मैनेज करने के लिए सबसे अच्छी ऐप है, जो कि आपको रिमाइंड भी करवाती रहेगी कि आपका बिल जनरेट हो गया और आप ये करिए वो करिए। इसका भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप इसको भी डाउनलोड करके देख सकते हैं अगर आप Credit Card का इस्तेमाल करते हैं तो। अब फ्रेंड्स, आप टीम MURARI GARG का हिस्सा बनिए। मैंने ये मेरे एसोसिएट्स की लिस्ट तैयार करी है, लोग बाग मुझसे जुड़ रहे हैं। मेरे व्हाट्सअप नंबर जो आपको दिख रहा है ऊपर, आप उस पर मुझे मैसेज करें, मेरे व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ें। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट ज़रूर होगा मुझसे जुड़कर। हो सकता है हज़ार रुपये का हो महीने का, हो सकता है पाँच हज़ार का हो, लेकिन मैं आपको वही तरीका बताऊंगा जो मेहनत ईमानदारी से आप कोई छोटा मोटा बिजनेस कर पाएँ पार्ट टाइम। अपना रेगुलर जॉब चलता रहे आपका, आप पार्ट टाइम किसी ना किसी तरह की इनकम शुरू कर पाएंगे। मेरे ग्रुप के साथ जुड़िए और आज की डेट में हज़ारों लोग जुड़ चुके हैं, जो कि कहीं ना कहीं से किसी ना किसी को बेनिफिट हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ मेरा वीडियो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।